आदर से जादा मोला क्लिनिक इनके पश्यू पालन के अंदर बन रखे हैं तो फिर दो बार से मुख्यमंत्री कैसे बन रहे हैं पहले इन्होंने रा नीति क्या चली बिजली परी पानी परी उसके बाद आगए बस परी क्या मानते कि गौर्बिन जॉब लग जाए तो मेरे रोजगार हो गया अपने काम को आप रोजगार नी मानते विश्विद्या ले सब बनाने के लिए पांच एकर दीया सुप्रीम गोड ने अभी मजिद बनी नहीं मंदिर बन के त्यार है वहां कोई बोल अपने बोल दे कि इसको रोक करके वहां बना दिये जाए आज जिस आदमी के पास में टू विलर होता था आज वो फोर विलर खरीज रहा है क्यों बोले लेकिन सरकार का संघर श्रा यह किस बात पे विकास के काम पर या किस किस बेस पे होगा चार सो पार इसलिए होगा कि देखिए जिन लोग को जलाई उजना से गैस के सिलेंडर मिले जिन लोगों को आवास उजना से घर मिले उन लोगों का वोट मोदी जी को जाएगा ठीक है राम मंदीर दूसरा मुद्दा राम मंदीर का पुरा जो मोदी जी ने राम मंदीर को गहराई से बीजेपी ने गहराई से राम मंदीर का मुद्दा उठाया और मतलब बीजेपी के मतलब एड़जेंटे में उसमें था कि हम राम मंदिर का मुद्दा हल करेंगे वहाद करा तीन सो धारा तीन सो सटर अट गई तीन तलाग का मुद्दा हाट गया यू सी सी आने वाला है एक समानता का अधिकार सबको होगा तो देखि सबसे कम वेकेंशी की बात कर दूशी सरकार में आई है और बेरोजगारी भी बढ़ी है देखे यह आप सब यह ख्याली प्लाओं है आज की डेट पे बीस करोड लोग जो हैं गरीबी रेका से उपर उठ गें आज जी सादमी के पास में टू विलर होता था आज वो फोर वि रहे हैं त्यारी कर रहे हैं विकिंसिया नहीं आ रही है देखे आप रोजगार को क्या मानते कि गौर्बिन जॉब लग जाए तो मेरे रोजगार हो गया अपने काम को आप रोजगार नहीं मानते आज की डेट पे देखे फूल माला बेचने वाले राम मंदिर का है है दो-तीन-स रॉपय होता है आज अजार रूपय में मिल रहा है दो विकास हो रहा है ना तो देखिए विकास हो रहा है अपने裡 काम के लिए नहीं अख से मैं गया तहा हमतों गश्व Sumva लगता है गाहों लगता था लगता निए लकिन अभी हाली में आप मान ही नहीं सकता कि यह वह यह योध्या जिसकी दूर्दशाहिनों ने ऐसी रखी हुई थी आज वहाँ पर आप मुझे कहते थे राम मंदिर राम मंदिर का मुद्धा इतना उठा रहे थे उससे क्या होगा रोटी मिलेगी क्या मिलेगा अस्पताल बनाओ ये बनाओ अस्पता रहा हूं या भी भूल जाएए अगर वहाँ पर होस्पिटल का अभी भी कारे करेगी तो वह मोदी सरकार ही करेगी मैं आपको बता रहा हूं इन्हों ने ऐसे ऐसी नगरियों को ऐसे तीरस तालों को इतना डुबो करके रखा जिसको यह उजाकर नहीं कर पाए लेकिन अगर आज बनने के बाद भी विरोध में इसलिए आपको धक्के खाने पड़ रहे हैं आज आपको नया यात्रा हैं निकालनी पड़ रही हैं आज आपके जो गटबंदन बनके त्यार हुए वो सब तूटने की कगार पर हैं विस सब को पता है कि जनता जागरू को गई है जनता क आज हमारा हरा जंडा पैरो में है और तिरंगा लहरा रहा है गर्व से मोधी जी को वोट नहीं दूँगा हर दूसरे दिन चलाओ तो खबर आती दी पलानी जगा भंपटा धंकानी जगा पंपटा चुवालीस मरे 175 गाय गिंती चालू है आज वो सुनने को इनी मिलता भटन तो दूर की बाता है तो क्या मोधी जी को वोट नहीं दूँगा मूर चीज गरीबों के लिए घर शोचाले सलेंडर बिजली जीवन स्वास्तर भीमा सब कुछ मोधी जी ने गरीबों को दिया तो क्यों नहीं दूँगा अब यह सोचू कि मोधी जी ने मेरे लिए क्या किया मैं पढ़ा लिखा हूँ मुझे सरकारी रोकरी चीए थी मोधी जी ने नहीं दी तो भाईया अगर मेरे अंदर काब लिएता है मैं प्राइवेट में अपना पैसा उससे अच्छा कमासतों कमाऊंगा लेकि मोधी को दोशी नहीं दूगा क्योंकि वो वो कारे कर रहे है जो पिछली सरकारे नहीं कर पाई थी सर केजरीवाल को लेकि क्या सूर जी जैसा इंसान मुझे लगता सत्ता के उपर दाग है सर यह ऐसा था जिसने लोगों की बावनाओं के साथ खिलवार किया कौन सी बावना है जो भी जितने भी उन्हों इतनी परसिद्ध हो गई कि कंपणी ने जब उसको लोंच यह था तब नहीं होई होगी वैगनार वाले वैगनार इन्हों ने कैप ड्राइवर किया नीचे तब करके सब को टिकते दी लेकिन इनको राज नीति में पता चला होगा कि राज नीति में पैसा भी चाहिए इनको पैसों का दाल लगा इन्होंने रिजाइन दिया सत्ता क्योंकि कांग्रेस का विरोध करने वाले कांग्रेस से समर्थन वांग रहे थे पहले यह ठीक थे बार में राज नीतिमार आता ही ना जैसे चुनाव जीते हैं इन्होंने का दस शीला दिशित को जेल पुचाऊंगा जन लोग पाल लाओंगा और शीला दिशित से ही घटबंदन की बातचीत करने लग गए जगदाल नहीं गली इन्होंने अपना त्याव पत्र दिया और धन्ने पे बैट गए उसके बाद लोगों गुमराह कर दिया बिजली पानी पे आ गए सत्ता के अंदर बैगनार वाले सर बिजली का बिल पता है कर देखे अपना विजली का बिल निगा ले अगर बिजली आपने पाँच हजार पे की यूज करी है 200 यूनिट के बाद तो उसके अंदर 32-3300 मातर 3000 पे तक का टेक्स आप पे कर रहे हो और वो ही 5000 का बिल आप 8000 का पिल पे कर रहे हो अगर मेरी बाद जूटो तो जो मर्जी बात बोले लोगों को बनाया इन्होंने पागल उसके बाद इन्होंने किया पानी फ्री पहले हम तूटी से भी मंदिर के भाद नलके से भी पानी पी लेते थे महला क्लिनिक के अंदर आप जा करके देख लो अगर डॉक्टर को आप दिखाने जा रहे हो ना चुटमुल के अंदर वो कहेगा नहीं नहीं यहां नहीं हो तब बड़े में जाओ वो देखेगा इन्हीं आपको हाँ चुखाम है सर्वी है कहेगा यह ले लो इतना हंकार पहली वा और आदर से जादा महला क्लिनिक इनके पश्यू पालन के अंदर बन रखी है तो फिर दो बार से मुख्यमंत्री कैसे बन रहो ना पहले इन्होंने रा नीति क्या चली बिजली परी पानी परी उसके बाद आगे बस परी उसका महिलाओं को यह फरी पलाना परी आगे उसके बाद यह आए पहाड आएंगे और में घपला बहुत हो रहा है जांगीर पुरी में एक और पहाड इकठा हो गया तो लोगों आप अब नहीं आएंगे आप यह भी देखना अब जो इनकी जो उजागर चीजिए होई ने टाइम लगा मैंने जैसे बोगा अब इनके तीन तीन नेता पस्कियों ली तो जनता को इसका भी जवाब दो और पहले तुम ही कह रहे थे एडी में दम में हैं सीबी आई में दम में हमें पकड़े हमें पकड़े और जब पकड़ा तो प्रूफ के साथ पकड़ा तभी सुप्रीम कोट ने बोला कि भाई आपको जो आपकी जमानत दिय ले ओडर कर देगा इनकी गिरफ्तारी के तो यह आरोप लगा देंगे कि कोट भी बिग गया एडी बी बिगई सीबी बिगई पुलीस भी बिगई सब कुछ भी गया